प्याज के दाम में भारी कमी, प्याज का निर्यात प्रभावित और लाल प्याज कितने दिन और चलेगा भारत में और किन किन देशों में प्याज का निर्यात भारत से किया जाता है, ये सारी जानकारी आपको वीडियो के माध्यम से बताई जा रही है। तो सबसे पहले बात करने वाले हैं हम कि प्याज कब किसको समस्या में डाल देगी, इसका अंदाज़ा कोई नहीं लगा सकता है। इसमें किसान, व्यापारी और उपभोक्ता सभी शामिल है। लासलगांव कृषि मंडी समिति में हर दिन प्याज के दाम घटने से प्याज उत्पादक किसान आर्थिक संकट में फंस गए हैं। वहीं मध्य प्रदेश, राजस्थान जैसे स्टेट भी प्याज उत्पादक किसान प्याज के भाव कम होने से काफ़ी चिंतित लग रहे हैं। इसके लिए व्यापारियों के साथ लासलगांव कृषि मंडी समिति की ओर से प्रयास जारी है। ऐसे में कंटेनर का किराया बढ़ने से प्याज का निर्यात प्रभावित हो गया है। इससे राहत देने के लिए केंद्र सरकार से 10 प्रतिशत निर्यात अनुदान देने की मांग किसानों द्वारा की जा रही है। वहीं गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान और पश्चिम बंगाल के सुख सागर आदि स्थानों पर लाल प्याज की बड़े तौर पर आवक हो रही है। लासलगांव सहित नासिक जिले की प्रमुख मंडी और अहमदनगर जिले के चाकण और सोलापुर कृषि मंडी समिति के लाल प्याज के साथ गर्मी के प्याज की आवक भी शुरू हो गई है। इसके परिणाम स्वरूप प्याज के जो दाम है वो लगातार नीचे गिर रहे हैं। वहीं बात करें यदि लाल प्याज की आवक कितने दिन और रह सकती है और क्या भाव गिरावट देखने को मिला है लाल प्याज में, वहीं यदि हम बात कर लेते हैं साधारण जो भाव देखने को मिल रहा है मॉडल प्राइस साढ़े सात सौ रुपये जो लाल प्याज है उसका भाव देखने को मिल रहा है। वहीं गर्मी के प्याज के मॉडल भाव एक हज़ार रुपये प्रति क्विंटल तक अभी गिर गए हैं। इसके चलते प्याज उत्पादक किसानों का खर्च भी नहीं निकल पा रहा है। ऐसे में लाल प्याज की आवक पंद्रह से बीस दिनों में ख़त्म हो जाएगी। तो गर्मी के प्याज की आवक बड़े तौर पर होगी। गर्मी की प्याज पाँच से छः माह तक ठीक ठाक रहती है, इसलिए विदेश में गर्मी के प्याज की अधिक मांग होती है। वहीं बात करें यदि विदेश में प्याज निर्यात करने के लिए कंटेनर का किराया दो गुना बढ़ने की, जिसके कारण प्याज निर्यातक व्यापारी भी परेशान हो गए हैं, क्योंकि कंटेनर का किराया दो गुना हो गया है। अब बात करने वाले हैं हम इस वीडियो में कि भारत से किन किन देशों में प्याज निर्यात किया जाता है और कितने देशों में निर्यात किया जाता है। भारत से बांग्लादेश, मलेशिया, श्रीलंका, संयुक्त अरब अमीरात, Nepal, Singapore, Indonesia, Qatar, Kuwait, Mauritius, Saudi Arab, Bahrain, Oman, Vietnam, Maldives, United Kingdom, Thailand, Brunei, रूस, Greece, Hong Kong, Italy, Netherland, Seychelles, France, Kenya, Canada, Spain, United States आदि देशों के साथ कुल 76 मतलब छिहत्तर देशों में प्याज का निर्यात किया जाता है भारत से। दुबई में प्याज ले जाने के लिए कंटेनर को किराए के रूप में 2000 डॉलर देने पड़ते हैं। अब वहीं किराया 3000 डॉलर हो गया है। वहीं श्रीलंका, सिंगापुर, मलेशिया के लिए कंटेनर 1900 डॉलर में मिलते थे, वहीं अब ढाई हज़ार डॉलर से अधिक हो गया है। इसके चलते प्याज का निर्यात काफ़ी प्रभावित हुआ है। इस समस्या को हल करने के लिए केंद्र सरकार ने अनुदान देने की मांग प्याज व्यापारी कर रहे हैं। किसान साथियों, ये रिपोर्ट थी कि प्याज भारत से किन किन देशों में निर्यात किया जाता है और किसानों और व्यापारियों ने केंद्र सरकार से जो कंटेनर भेजे जाते हैं उसमें से 10 परसेंट किराया अनुदान मांग कर रहे हैं व्यापारी और किसान। तो देखते हैं आगे केंद्र सरकार क्या फैसला लेती है निर्यात के ऊपर। अभी के इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और इसी तरह किसानों से जुड़े वीडियो देखने के लिए, न्यूज़ देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।